और एक सवाल rr kabel पर लेते हैं। मोहित यादव जी का सवाल है, ये पूछना rr kabel पर अभी क्या नजरिया बन रहा है?
देखिए, जितना भी केबल, वायर्स, इलेक्ट्रिसिटी, ये सब कंपनीज हैं, इस पे हम अभी जो भी है प्राइस वॉल्यूम से ही जाएंगे, क्योंकि rr kabel या किसी भी electrical wires and cables company का वैल्यूएशन फेवरेबल नहीं है मेरे हिसाब से, रिस्क कोशेंट बहुत हाई है। rr kabel में एक छत बन गई है आपकी अठारह सौ साठ टू पचहत्तर के रेंज में। इसके बगैर मुझे लगता है कि ये बहुत ही स्टिफ रेसिस्टेंस है rr kabel का। इसके पहले कंसोलिडेशन चलता रहेगा और इसका रेंज भी बड़ा सा अजीब सा बना हुआ है rr kabel का। नीचे इसका रेंज ओपन होता है करीब पंद्रह सौ पचास तक और ऊपर जाता है अठारह सौ साठ पचहत्तर। इस बीच में कहाँ से ये सपोर्ट लेगा, कहाँ से पलटेगा, अंदाज़ा लगाना बहुत मुश्किल है। यहाँ से इतना ही कहा जा सकता है कि अठारह सौ साठ पचहत्तर का जो रेंज है, इसके ऊपर जब तक क्लोज नहीं मिले तब तक इसमें वेट करना ज़्यादा सही डिसीजन रहेगा। इनकेस इनकेस अगर वो निकल गया तो जो भी क्लोजेस्ट लो होगा, फॉर एग्जांपल मान लेते हैं कि सेवनटीन हंड्रेड वाला क्लोजेस्ट लो है, तो क्लोजेस्ट लो का सपोर्ट लीजिए और फिर लॉन्ग ट्रेड कीजिए।
तो क्या अभी इसमें सिर्फ टेक्निकल पैरामीटर्स को ही देखा जा सकता है क्या? आ, मतलब कंपनी के फंडामेंटल्स के नज़रिए से कहीं कोई कंफर्ट नहीं आ रहा है?
नहीं नहीं, फंडामेंटल्स पे बिल्कुल कंफर्ट है राजीव जी, लेकिन वैल्यूएशन पे नहीं। वैल्यूएशन बहुत महंगा है, ये पूरे सेक्टर में बहुत महंगा है और मैं इस ग्रोथ पे, ये वैल्यूएशन पे मेरा डिस्कम्फर्ट है। इसलिए मेरा ऐसा समझ मेरी ऐसी समझ है कि या तो करेक्शन हो, और ऐसे भी इस बाज़ार में रिस्क बहुत ज़्यादा है अभी करंट सिचुएशन में, या तो करेक्शन हो कम से कम दस परसेंट का and up to twenty percent का, तो हमारी सेफ्टी नेट बने, नहीं तो स्टे पुट।
जी सुमेश, पिछली बातचीत में भी हमने इस बात पे गौर किया था कि बहुत सारी कंपनियों में आ, मतलब एक स्टैग्नेशन नज़र आ रहा है टॉप लाइन बॉटम लाइन दोनों के लिहाज से, और ये एग्जांपल भी हमारे सामने वैसा ही है rr kabel का, केबल का या काबेल का, जो भी कहें इसे। चूँकि केबल बनाती है तो हम हमें लगता है कि शायद ये केबल ही नाम होना चाहिए इसका। लेकिन आप पिछली चार तिमाहियों में देखिए ना, मतलब ये लगभग पचहत्तर अस्सी करोड़ रुपए के आसपास का प्रॉफिट अटका हुआ है, मतलब कोई ग्रोथ नज़र नहीं आ रहा। तो ये सिर्फ इस कंपनी के साथ नहीं है, पिछले बार भी हमने देखा कितनी सारी कंपनियों में यही तस्वीर बन रही है। जब हमारी अर्थव्यवस्था अच्छी बढ़ रही है, सब कुछ ठीक ठाक है, तो ये स्टैग्नेशन कंपनियों के टॉप लाइन बॉटम लाइन में क्यों है?
टॉप लाइन में स्टैग्नेशन नहीं है राजीव जी, because अगर पंद्रह परसेंट दस परसेंट के आसपास का सेल्स तो ग्रो कर रहा है, टॉप लाइन ही दस पंद्रह परसेंट बीस हज़ार करोड़ के मार्केट कैप पे ठीक है, उसमें आ, बहुत मुझे ज़्यादा तो उस पर क्वेश्चन नहीं है। मेन चीज़ ये है कि अगर बॉटम लाइन नहीं बढ़ रहा है तो कहीं ना कहीं आपको अपना खर्चा देखना है कहाँ पे ये अटक रहा है। बॉटम लाइन तो वहाँ पे आपका इम्पैक्ट होना चाहिए, अदरवाइज ग्रोथ का इशू नहीं है, बॉटम लाइन आपका नहीं बढ़ पा रहा है जिसका ज़रूर इशू है। और साथ में ये भी ध्यान देने वाली बात है कि मार्च क्वार्टर में तो अदर इनकम का ज़्यादा सपोर्ट होते हुए भी बॉटम लाइन का बहुत ज़्यादा सपोर्ट नहीं मिला है, और इसीलिए आपको वैल्यूएशन मॉडरेशन होगा, या तो प्राइस यहीं पे कंसोलिडेट करेगा because बाजार में सेंटिमेंट निगेटिव नहीं है तो बहुत ज़्यादा कोई छोड़ने को भी रेडी नहीं रहेगा, लेकिन खरीदारी भी शायद ज़्यादा नहीं होगी। तो क्वार्टर ऑन क्वार्टर में प्रॉफिट अगर देखा जाए तो ठीक है, दस दस परसेंट के आसपास का मैनेज हो रहा है, लेकिन आप सत्तर टाइम्स के वैल्यूएशन पे दस परसेंट का क्वार्टरली ग्रोथ शायद वैल्यूएशन तो जस्टिफाई नहीं करता है।